इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे राजस्थान और पंजाब के बीच में होने वाले एक और जैकपॉट मैच की। तो राजस्थान की टीम ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है और पंजाब की टीम बॉटम में है, ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुकी है। अभी मैं इस मैच की बात करूंगा डिटेल में, उसके पहले कल की विनिंग देख लेते हैं। दिल्ली और लखनऊ के बीच में मुकाबला था, हमने सुपर अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया। ये हमारी टीम है। इसमें हमने कैप्टन बनाया था जे फ्रेसर को सेफ्टी के लिए, क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया था, प्लस वाइस कैप्टन हमने ऋषभ पंत को बनाया था, लेकिन फिर हमने सेफ्टी के लिए यहाँ पे चेंज कर दिया और लास्ट में हमने वाइस कैप्टन के एल राहुल को कर दिया, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने के एल राहुल को भी सी वी सी बनाया था केवल सेफ रखने के लिए। हमारी टीम में टी स्टब्स थे जिनको बहुत कम लोगों ने लिया था, निकोलस पुरन को कम लोगों ने लिया था, खास बात है अभिषेक पोरल और साई होप को कम लोगों ने लिया था। हमने आसानी से सुपर अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया। मैं आपको विनिंग दिखाता हूँ। हम लोगों ने पचहत्तर हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट किया और दो लाख दो हज़ार पाँच सौ की विनिंग की, एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ प्रॉफिट कमाया। हमारे तीनों ही कॉन्टेस्ट में ये वाले अपोनेंट थे जिनसे नब्बे पॉइंट से ज़्यादा हम हाई थे और टीम देख के आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि हमने क्लीन स्वीप किया। कुछ मेंबर्स की विनिंग हमने यहाँ पे शेयर की है, इन्होंने दोनों कॉन्टेस्ट क्लीन स्वीप किए। ये इनका स्क्रीनशॉट है, किसी और एप्लीकेशन में इन्होंने किया है। एक और हमारे मेंबर हैं, इन्होंने छः हज़ार लगा करके लगभग बारह हज़ार रुपये की विनिंग की, छः हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ। ये इनके स्क्रीनशॉट है dream11 और दूसरे एप्लीकेशन के। एक और मेंबर है, ये भी हमारे स्मॉल इन्वेस्टर है, इन्होंने इन्वेस्टमेंट छः लीग इन्होंने ज्वाइन की, छः की छः लीग इन्होंने क्लीन स्वीप की, लगभग एक लाख का इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था, यानी एक लाख अड़सठ हज़ार रुपये का इन्होंने प्रॉफिट कमाया। ये इनका स्क्रीनशॉट है। एक और मेंबर है, इन्होंने पंद्रह हज़ार सात सौ का इन्वेस्टमेंट करके इकतालीस हज़ार रुपये की विनिंग की, पच्चीस हज़ार तीन सौ का इन्होंने प्रॉफिट कमाया। ये इनका स्क्रीनशॉट है। इनकी लीग का स्क्रीनशॉट है अलग अलग। इन्होंने twenty one thousand five hundred का इन्वेस्टमेंट करके thirty nine thousand five hundred रुपये की, की का प्रॉफिट कमाया। विनिंग इनकी sixty one thousand eight hundred sixty five की हुई। ये इनका स्क्रीनशॉट है। इन्होंने थोड़ा कम इन्वेस्टमेंट किया था, तीन हज़ार नौ सौ का इन्वेस्टमेंट करके आठ हज़ार रुपये की विनिंग की, चार हज़ार एक सौ का प्रॉफिट हुआ। ये इनका स्क्रीनशॉट है। इसके बाद इन्होंने सत्रह हज़ार नौ सौ उनतालीस का इन्वेस्टमेंट करके चौवालीस हज़ार उनसठ रुपये की विनिंग की, छब्बीस हज़ार एक सौ बीस रुपये का प्रॉफिट कमाया। तो कुछ मेंबर्स के रैंडमली हमने विनिंग शेयर की है। अब यहाँ पे इन दोनों टीम की अगर मैं बात करूँ, आपको पता है राजस्थान की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। राजस्थान की टीम की अगर मैं बात करूँ तो इन्होंने टोटल खेले हैं बारह मैच और आठ मैच जीते हैं, और इन्होंने जो हारे हैं वो चार मैच हारे हैं। अब इनको केवल एक मैच जीतना ज़रूरी है टॉप टू में जगह बनाने के लिए, और दो मैचेज अभी इनको खेलने बाकी हैं। तो ज़्यादा हाई चांस है कि टॉप टू में रहेगी राजस्थान की टीम, और ऑलरेडी के के आर की टीम ऑलरेडी टॉप टू में जगह बना चुकी है, यानी क्वालिफायर वन में एक चीज़ पक्की हो चुकी है कि के के आर होगी। ठीक है, अब इनके साथ राजस्थान खेलेगी, अगर वो एक मैच भी जीत जाती है, अगर दोनों ही हार जाती है तो बात अलग है। फिर इसके बाद यहाँ पंजाब तो ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुकी है। अब यहाँ पे ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, nine one four zero two double three four seven four. इस पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो अगर आप लॉस में हो। Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप हमको ज्वाइन कर सकते हो। स्कैन करके Telegram Channel पे पहुँच सकते हो। ये आपको Telegram Channel दिखाई दे रहा है। अब यहाँ देख लेते हैं दोनों टीम के बीच में जो हेड टू हेड मैचेज हुए हैं उसमें क्या हुआ है, उस पर एक बार हम नज़र डाल लेते हैं। तो दोनों टीम के बीच में जो लास्ट मैच हुआ था वहाँ पे 147 बनाया था पंजाब की टीम ने, एंड यहाँ पे राजस्थान की टीम ने इसको तीन विकेट से मैच को जीत लिया था। इसमें किसने कैसा परफॉर्मेंस किया था वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हो आशुतोष शर्मा ने 31 बनाया था, जितेश ने 29 बनाया था, लिविंगस्टन ने 21 रन एक विकेट, रबाडा सैम कुरान ने दो दो विकेट लिए थे। एंड इसके अलावा एक विकेट लिया था अर्शदीप सिंह ने। ये मैच हुआ था चंडीगढ़ में, ठीक है। एंड यहाँ इसी सीजन हुआ था, मैच नंबर 27 है ये। यहाँ पे यशस्वी जायसवाल ने 39, हेटमायर ने 27, 24 रन कोटियान ने बनाया था। दो विकेट आवेश खान, दो विकेट केशव महाराज और एक विकेट ट्रेंट बोल्ट ने लिए थे। ये 2024 का मैच नंबर 27 है। मैं इस पे भी आऊँगा, और भी बाकी मैचेज हैं। पहले हम देख लेते हैं वेन्यू एंड पिच रिपोर्ट। तो प्रैक्टिकली हम देख लेते हैं पहले इस सीजन इस वेन्यू पे पहला मैच हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे जो मैच हो रहा है, लास्ट मैच जो हुआ था इंटरनेशनल मैच हुआ था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, जहाँ इंडिया ने 222 रन बनाया था, ऑस्ट्रेलिया ने 225 रन बना करके मैच को जीत लिया था। गुवाहाटी में ये मैच हो रहा है। पेसर्स ने पाँच विकेट लिए, स्पिनर ने तीन विकेट लिए। यहाँ पे पेसर्स और स्पिनर दोनों को विकेट मिलते हैं। स्पिनर्स को खास करके सेकंड इनिंग में एडवांटेज है, तीन पाँच, यानी जिस टीम की सेकंड बॉलिंग होगी उसके स्पिनर को आप ले सकते हो। रन दोनों इनिंग में अच्छे बनते हैं, जो कि आपको इसको देख के समझ में आ गया होगा। 223 का टारगेट चेस हो गया। यहाँ चेस नहीं हो पाया, राजस्थान ने 199 बनाया, दिल्ली की टीम 142 ही बना पाई। सात विकेट पेसर, छः विकेट स्पिनर। एक सौ संतानवे पंजाब ने बनाया। राजस्थान की टीम मात्र पाँच रन से हार गई। आठ विकेट पेसर, दो विकेट स्पिनर। दो सौ सैंतीस बनाया इंडिया ने, साउथ अफ्रीका लगभग पहुंच गई थी और 16 रन से मात्र हारी है, यानी रन दोनों इनिंग में बनते हैं, दो विकेट पेसर और तीन विकेट स्पिनर। अब यहाँ पे डिटेल में वेन्यू एंड पिच रिपोर्ट अब हम थ्योरेटिकली देख लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हो ट्रेडिशनली क्या है, ये हाई स्कोरिंग ग्राउंड है टी ट्वेंटी क्रिकेट में, एंड बैटिंग के लिए बहुत अच्छी पिच है। बॉलर यहाँ पे बहुत हार्ड एफर्ट करना पड़ता है विकेट लेने के लिए, यानी आपको ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन लेके चलने हैं और पेसर्स आपको लेने हैं दोनों इनिंग के इंपॉर्टेंट, और आपको स्पिनर सेकंड इनिंग के अगर आपको लेने भी हैं तो सेकंड इनिंग के आपको लेने हैं। टोटल दो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक हुआ है, बैटिंग फर्स्ट नहीं दोनों जीता है।
इसके अलावा एवरेज स्कोर 198 का है, बहुत बड़ा है। एंड 199 राजस्थान का हाईएस्ट है और लोएस्ट भी यहाँ पे 197 है। दोनों बार 190 प्लस बना है। इंटरनेशनल मैच यहाँ पे तीन हुए हैं, जिसमें कि उल्टा हुआ है। यहाँ पे बैटिंग सेकंड ने दो मैच जीता है, डोमेस्टिक में दोनों बैटिंग फर्स्ट ने जीता है। एक तो इंटरनेशनल मैच मैंने ऑस्ट्रेलिया चेस कर ली थी इंडिया को हरा के 223 का टारगेट वो मैंने दिखा दिया। 192 का एवरेज है, दो सौ सैंतीस हाईएस्ट है, 118 लोएस्ट है। दो बार 190 प्लस बना है, एक बार 150 के नीचे बना है। अब देख लेते हैं इस वेन्यू पे कौन से बैट्समैन और बॉलर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो यशस्वी जायसवाल यहाँ पे दो मैच खेल चुके हैं, अच्छा रिकॉर्ड है, 71 60 हाईएस्ट है। बटलर ने दो मैच में अंठानवे बनाया, उन्यासी हाईएस्ट है। बैटिंग पीछे तो सारे इंपॉर्टेंट बैट्समैन लेने हैं आपको। संजू सैमसन दो मैच में बयालीस से कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन फॉर्म बहुत अच्छी है और बैटिंग पिच में इंपॉर्टेंट है। रेयान पराग का ये पहले के रेयान पराग का रिकॉर्ड है, लेकिन आजकल वो वाले रेयान पराग नहीं है। बहुत कॉन्फिडेंस आ गया इनके अंदर, पहले भी कॉन्फिडेंस था लेकिन वो ओवर कॉन्फिडेंस था। अब ये काफ़ी कंपोज्ड इनिंग खेल रहे हैं, रिस्क नहीं ले रहे हैं और बहुत बड़े बड़े हिट्स लगा रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। हेटमायर का मौका नहीं मिलता है, इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन रिकॉर्ड भी कोई खास नहीं है। ध्रुव जुरेल का भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, शिखर खेल नहीं रहे, अदरवाइज इन्होंने एक मैच में छियासी मारा है। जितेश शर्मा ने एक में सत्ताईस बनाया है, रसोई फ्लॉप रहे हैं। बॉलिंग में ट्रेंट बोल्ट ने दो मैच में चार विकेट लिए हैं, चहल ने एक में चार लिए, तो इन दोनों का सबसे अच्छा रिकॉर्ड है। चहल का, बोल्ट का राजस्थान की तरफ से ये दोनों इंपॉर्टेंट होंगे। संदीप ने एक में एक लिया है, रविचंद्रन अश्विन ने दो में एक लिया है, एक में एक पॉवेल ने लिया है। अर्शदीप और नाथन एलिस का अच्छा रिकॉर्ड है, तो मोस्ट प्रोबेबली नाथन एलिस इस मैच में खेल सकते हैं। और आपको पता है कि बटलर बाहर जा चुके हैं, तो एज ए फॉरेन प्लेयर ये खेल सकते हैं, या तो फिर ये भी हो सकता है कि टॉम कोहलर कैडमोरे अगर अवेलेबल होंगे तो वो भी ओपनिंग करने आ सकते हैं। तो यहाँ पे इलिस अच्छा खेल चुके हैं, याद रखना। अब यहाँ पे दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। तो टॉम कोहलर कैडमोरे का हाई चांस से ओपनिंग करेंगे यशस्वी के साथ। फिर संजू सैमसन है, ध्रुव जुरेल, Riyan Parag, Shubham Dubey, Ravichandran Ashwin, Nandre Burger, Trent Boult, Avesh Khan और यजुवेंद्र चहल। यहाँ पे नाथन एलिस पंजाब में वो खेलते हैं, मैंने नाथन एलिस का देखना पड़ेगा, आई थिंक वो पंजाब में है, ठीक है, तो मैंने रॉन्ग बता दिया। आगे चलते हैं, तो उनका इससे कोई मतलब नहीं है जॉस बटलर से। जॉस बटलर नहीं खेलेंगे, अवेलेबल नहीं है, वर्ल्ड कप की वजह से वो इंग्लैंड जा चुके हैं। प्रभसिमरन सिंह जॉनी बेयरस्टो के साथ ओपनिंग करेंगे, अगर अवेलेबल रहेंगे जॉनी बेयरस्टो वगैरह, इनको भी तो वर्ल्ड कप खेलना है। रिले रसो, शशांक सिंह, जितेश शर्मा, मैंने देखा नहीं अभी इंग्लैंड का स्क्वाड की जॉनी बेयरस्टो है कि नहीं, आप कमेंट करके बताइएगा। Liam Livingstone, Sam Curran, Ashutosh Sharma, Harshal Patel, Rahul Chahar और अर्शदीप सिंह, इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी। नाथन एलिस इसमें आ सकते हैं। फिर एक फॉरेन प्लेयर को इनको हटाना होगा, जैसे कि लिविंगस्टन फ्लॉप रहे थे लास्ट मैच में भी मौका मिला, तो इनकी जगह पे नाथन एलिस आ सकते हैं।
अब यहाँ पे दोनों टीम के बीच में 27 हेड टू हेड मुकाबले हुए, 16 जीता है राजस्थान ने, 11 जीता है पंजाब ने। लास्ट के तीन मैच लगातार हार के आ रही है राजस्थान, लेकिन पहले बहुत अच्छी पोजीशन में थी। अनफॉर्चुनेटली लास्ट के तीन मैच हारे हैं लगातार, नहीं तो जीत के आ रही थी। आठ मैच जीते थे इन्होंने, दो मैच लगातार पंजाब हार के आ रही है, पंजाब ऑलरेडी बाहर हो चुकी है। अब यहाँ पे 2024 का मैच मैंने दिखा दिया, एक सौ सत्तासी बनाया था पंजाब ने, राजस्थान ने चेस कर लिया। इसमें सैम कुरान ने उनचास रन एक विकेट, जितेश ने चौवालीस, रबाडा ने दो विकेट, एलिस चहर और अर्शदीप ने एक एक विकेट लिए। यशस्वी ने पचास बनाए, हेटमायर ने छियालीस, रेयान पराग ने बीस बनाए, तीन विकेट नवदीप सैनी ने, एक विकेट बोल्ट ने। एक सौ संतानवे बनाया पंजाब ने, राजस्थान ने इसको भी चेस कर लिया। यानी लास्ट के वो तीनों मैच आपको दिख रहे हैं वो राजस्थान ने चेस करके जीते हैं पंजाब के अगेंस्ट। शिखर ने 86 बनाया, 60 बनाया प्रभसिमरन ने, 27 रन बनाए जितेश ने, नाथन एलिस ने चार विकेट लिए। ये जो मैच आपको दिख रहा है ये इसी गुवाहाटी की पिच वाला मैच है, ठीक है, गुवाहाटी पे ही ये मैच हुआ था जिसमें मैंने आपको दिखाया था कि नाथन एलिस ने चार विकेट लिए थे। एंड इस वेन्यू पे अर्शदीप ने दो लिया, सैमसंग ने बयालीस, छत्तीस रन बनाए हेटमायर ने, जुरेल ने बत्तीस, रेयान पराग ने बीस रन और अश्विन और चहल ने एक एक विकेट लिए थे। यहाँ देख सकते हो पंजाब ने 189 बनाया, इसको भी राजस्थान ने चेस कर लिया। यानी लास्ट के चारों मुकाबले सेकंड बैटिंग करते हुए राजस्थान ने चेस किया है पंजाब के अगेंस्ट। बेस्टो ने 56, जितेश ने अच्छा किया, लिविंगस्टन ने 22 बनाया, अर्शदीप ने दो विकेट, ऋषि धवन और रबाडा को एक एक विकेट मिली। यहाँ फिर से यशस्वी का नाम आया 68, हेटमायर का फिर से नाम आया 31, बटलर ने 30 बनाए, सैमसंग ने 23 बनाए, तीन विकेट चहल और अश्विन ने एक विकेट लिए। अब यहाँ पे इसी से स्टैट्स हमने उठाया हेड टू हेड मैच से ही। हेड टू हेड में कौन से प्लेयर परफॉर्मेंस करते हैं राजस्थान की तरफ से, तो बटलर करते हैं जो कि अवेलेबल नहीं है, सैमसंग करते हैं 22 मैच में 720 रन, एक सौ उनतीस हाई उन एक सौ उन्नीस हाईएस्ट है। यशस्वी पाँच मैच दो सौ सत्रह रन अड़सठ हाईएस्ट और चहल ने उन्नीस मैच में तीस विकेट। अब पंजाब की तरफ से कौन से प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, तो जितेश चार मैच में एक सौ अड़तीस चौवालीस हाईएस्ट, ये सीजन इनका फ्लॉप गया है बिल्कुल। जॉनी बेयरस्टो छः मैच एक सौ बहत्तर छप्पन हाईएस्ट, मिला जुला रहा है, कुछ खास किया नहीं है वैसे इस सीजन भी। सेंचुरी लगाई थी एक मैच में, विन करवाया था टीम को। ऋषि शिखर धवन चौबीस मैच छः सौ उन्यासी छियासी हाईएस्ट, हर्षल पटेल बारह मैच उन्नीस विकेट और रबाडा ने आठ मैच में चार विकेट। ये हेड टू हेड का परफॉर्मेंस है। अब मैचअप्स देख लेते हैं, प्लेयर्स बैटल देख लेते हैं जिसको हम बोलते हैं कि कौन से बॉलर किस बैट्समैन को आउट करते हैं। सबसे पहले पंजाब के बॉलर्स देख लेते हैं, राजस्थान के कौन से बैट्समैन को वो परेशान करते हैं और आउट करते हैं। यशस्वी को अर्शदीप सिंह बीस बॉल में दो बार आउट कर चुके हैं, नाथन एलिस ने सोलह बॉल में दो बार किया है। जॉस बटलर का हमको देखने की ज़रूरत नहीं है, जॉस बटलर अवेलेबल नहीं है। रबाडा ने रियान पराग को चौदह बॉल में दो बार आउट किया है और हर्षल पटेल ने बीस बॉल में दो बार आउट किया है। अर्शदीप सिंह ने उनचास बॉल में दो बार हेटमायर का आउट किया, लेकिन रन भी बहुत बनाए हैं हेटमायर ने अर्शदीप के अगेंस्ट सेवेंटी एट रन।
अब यहाँ पे अगली स्लाइड में देख लेते हैं पंजाब के बैट्समैन और राजस्थान के बॉलर। तो संदीप शर्मा ने शिखर धवन को 24 बॉल में दो बार आउट किया। शिखर को मौका नहीं मिल रहा है, खेल नहीं रहे, क्या वजह हो सकता है, इंजर्ड होंगे। जॉनी बेयरस्टो को चहल ने उनतालीस बॉल में दो बार आउट किया है, तो कर सकते हैं। इसके अलावा आवेश खान ने पाँच बॉल में दो बार आउट किया जितेश को, ये बहुत अच्छा मैचअप है और कोई खास है नहीं। अलग अलग प्लेयर का स्टैट्स देख लेते हैं। टॉम कोहलर कैडमोरे की फॉर्म बहुत अच्छी नहीं है, पीएसएल वगैरह भी आई थिंक खेला था, वहाँ भी फ्लॉप रहे थे, बहुत ख़राब फॉर्म इनकी थी। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में भी ख़राब फॉर्म थी। हेड टू हेड और वेन्यू पे इन्होंने नहीं खेला है, हेड टू हेड में नहीं खेला है, ठीक है, ये गलत लिखा हुआ है, और वेन्यू पे भी नहीं खेला है। यशस्वी जायसवाल की फॉर्म अच्छी है, लेकिन कहीं कहीं ये फ्लॉप भी हो जा रहे हैं, बट इस पिच पे अच्छा करेंगे। हेड टू हेड और वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ से संजू सैमसंग बहुत अच्छी फॉर्म में, बड़ी बड़ी इनिंग खेलते हैं, नॉट आउट भी हैं, दो तीन चार इनिंग में अड़सठ बनाया था, 720 रन बनाया बाईस मैच में हेड टू हेड में, और वेन्यू पे भी इनका ठीक रिकॉर्ड है। एंड रियान पराग मस्ट पिक है, बैटिंग पिच है, बहुत अच्छी फॉर्म में है, हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे ये पुराना रिकॉर्ड है, इससे अपने को मतलब नहीं है क्योंकि अब अलग टाइप की फॉर्म में आ गए हैं। ध्रुव जुरेल को जब भी मौका मिलता है अच्छी बैटिंग करते हैं, हेड टू हेड में कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, वेन्यू पे भी कोई खास रिकॉर्ड नहीं है। इसके बाद यहाँ पे शुभम दुबे हैं, मौका उतना नहीं मिल रहा है, मिला था लेकिन आ, कम बॉल खेलने का मौका मिला था। अश्विन लास्ट के दो मैच से विकेट ले रहे हैं, पाँच विकेट ले चुके हैं। एंड हेड टू हेड में इनका विकेट तो काफ़ी है, इक्कीस मैच में इक्कीस विकेट है, वेन्यू पे भी दो में तीन विकेट है, रिकॉर्ड ठीक है इनका, लेकिन स्पिनर्स को कम मदद है। वही मैंने बताया ना, सेकंड इनिंग के स्पिनर को आप ले सकते हो। नांद्रे बर्गर अगर खेलते हैं, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आए थे, एक विकेट लिया था, ठीक कर रहे हैं, कई बार इनको लगातार विकेट्स वैसे मिल रहा है। अगर आपको किसी बॉलर को लेना है तो बर्गर को ले सकते हो। बोल्ट को इधर में विकेट नहीं मिल रहे हैं उतने जितने मिलने चाहिए, यहाँ दो मिला था, बाकी कहीं भी दो नहीं है। मुंबई के अगेंस्ट एक मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में हुआ था इसी सीजन, वहाँ इन्होंने तीन विकेट लिया था, उसके बाद से फ्लॉप हो गए हैं। हेड टू हेड में चौदह में दस है, ठीक रिकॉर्ड है, और वेन्यू पे दो में तीन है। इसके बाद आवेश खान इस सीजन अच्छा कर रहे हैं, बट लास्ट के दो मैच से इनका ओवर कट जा रहा है, तो रिस्की हो गए हैं। और ये बैटिंग पिच है तो यहाँ भी हो सकता है कम विकेट मिले, आठ मैच में छः विकेट है, हेड टू हेड में वेन्यू पे खेला नहीं है। चहल, इनका ये वही हाल है, शुरुआत इन्होंने बहुत विकेट्स लिया था जिसकी वजह से वर्ल्ड कप की टीम में इनका स्क्वाड में इनका चुनाव हुआ, लेकिन अब ये भी फ्लॉप हो गए हैं। बट वही मैंने बताया ना, सेकंड इनिंग में अगर राजस्थान की बॉलिंग आती है तो इनको आप ले सकते हो। हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड है। रोवन पॉवेल को मौका नहीं मिलता है, हैतमायर काफ़ी नीचे आते हैं, बट हेड टू हेड में आपको पता है ना कितना अच्छा परफॉर्मेंस मैंने आपको दिखाया, कई जगहों पे इनका नाम आया मैचेज में। कुलदीप सेन को जब भी मौका मिला है तो अच्छा किया, अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, देख सकते हो रिकॉर्ड। वेन्यू पे भी एक मैच खेला है, तीन विकेट लिया है, अच्छा रिकॉर्ड है। बटलर खेलेंगे नहीं।
अब यहाँ पे पंजाब के प्लेयर का स्टैट्स देख लेते हैं। Prabhsimran Singh hit and miss, चौवन बनाते हैं, फिर तेरह बनाते हैं, फिर तीस, फिर छः, फिर जीरो, चार, इस तरीके से। हेड टू हेड में खास रिकॉर्ड नहीं है। वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, एक मैच में साठ बनाया है। बैटिंग पिच है, बैट्समैन ले सकते हो। जॉनी बेयरस्टो इस पिच पे अच्छा कर सकते हैं। हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, रिसेंट फॉर्म ठीक है, सेंचुरी भी लगाया है इन्होंने। रिले रसो अच्छी फॉर्म में आ गए, सिक्सटी वन फोर्टी थ्री की इनिंग खेली थी, यहाँ डक पे आउट हो गए थे। हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, वैसे एक मैच से जज नहीं किया जा सकता है किसी भी प्लेयर को। शशांक सिंह बहुत अच्छी फॉर्म में है, लगातार इन्होंने मैच विनिंग इनिंग खेली है एंड हेड टू हेड में फ्लॉप रहे, एक ही मैच खेला है, वेन्यू पे खेला नहीं है। लिविंगस्टन विकेट तो इन्होंने दो लिया था, लेकिन बैटिंग से फ्लॉप हुए थे, इनकी जगह पे नाथन एलिस आ सकते हैं। एंड स्पिनर को उतनी मदद नहीं है, इसको देखते हुए इनको बॉलिंग के लिए तो खिलाया नहीं जाएगा, और बैटिंग जो इनका काम है वो इन, इन्होंने अच्छा किया नहीं। हेड टू हेड में इनका ठीक ठाक रिकॉर्ड है, कुछ खास है नहीं, वेन्यू पे खेला नहीं है। जितेश शर्मा लगातार फ्लॉप रहे हैं। सैम कुरान इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देते हैं, मस्ट पिक आपके लिए। हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे एक ही मैच खेला है, फ्लॉप रहे हैं। आशुतोष शर्मा को लास्ट के कुछ मैचेस से उतनी बैटिंग नहीं आ रही है, अगर आती है तो इन्होंने बड़ी बड़ी इनिंग खेली है एंड एक मैच में इकतीस रन है हेड टू हेड में, वेन्यू पे खेला नहीं है। हर्षल पटेल लगातार विकेट्स ले रहे हैं, तो अगर आपको किसी फास्ट बॉलर को लेना है तो उसमें हर्षल का नाम हो सकता है, क्योंकि ये स्विंग कराते हैं, स्लोअर वंस फेंकते हैं, मिक्स कराते हैं, कटर्स फेंकते हैं, जिसकी वजह से इनको विकेट मिल सकता है। हेड टू हेड में ये बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, ग्यारह मैच में उन्नीस विकेट है, रिसेंट फॉर्म अच्छी है, वेन्यू पे खेला नहीं है। इसके अलावा राहुल चहर लास्ट मैच में तीन विकेट लिया, उसके पहले दो लिया, बॉलिंग अच्छी करा रहे हैं। वही मैंने बोला ना कि सेकंड इनिंग में अगर इनकी बॉलिंग आती है तो इनको आप कंसिडर कर सकते हो। हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे एक ही मैच खेला है, विकेट नहीं मिला था। इसके बाद अर्शदीप सिंह इंपॉर्टेंट हो सकते हैं पेसर्स में, क्योंकि इनको लगभग चार ओवर हर मैच में दिया जाता है, एक दो मैच में काटा गया है। हेड टू हेड में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, आठ मैच में सोलह और वेन्यू पे एक मैच में दो विकेट है। हरप्रीत ब्रार कुछ खास मौका नहीं मिल रहा है। रबाडा को लास्ट मैच में खिलाया नहीं गया था, जबकि मैचअप्स बहुत सारा था, प्लेयर्स बैटल में इनका कई जगहों पे नाम था, अगर खेलते तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। हेड टू हेड में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, आठ मैच में चौदह विकेट है, इनको खिलाया नहीं जा रहा है हरप्रीत सिंह को। ये हमारी डेमो टीम है, Sanju Samson, Jonny Bairstow, Yashasvi, Shashank, Rilee Rossouw, Sam Curran, Riyan Parag, Chahal, Harshal Patel, Sandeep Sharma और अर्शदीप सिंह को मैंने लिया है। कुछ हमारी प्रीवियस विनिंग है जिसका लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो इसी चैनल पर मिल जाएगा। चूँकि बैटिंग पीछे तो बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। संजू सैमसन, यशस्वी जायसवाल, यहाँ से सैम कुरान और रियान पराग, ये कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है।
पेड मेंबरशिप की बात कीजिए, हमारा एकमात्र व्हाट्सअप नंबर है 9140233474। हमारा पेड मेंबरशिप का चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है और विनिंग भी सबसे ज़्यादा हाई होती है, क्योंकि हम लोग लाखों रुपए पेमेंट करते हैं न्यूज़ कलेक्ट करने के लिए। उसी रेशियो में हमने मेंबरशिप का चार्ज रखा है। अगर आपका बजट है तो मेंबरशिप आप ले सकते हो, अदरवाइज आपके पेड मेंबरशिप लेने से हमको एक रुपये का भी बेनिफिट नहीं होता है, उससे ज़्यादा हमारे एक्सपेंसेज होते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपके होस्ट दोस्त अंकुर साइनिंग आउट, बाय बाय।